नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे लैरिंजियल जॉइंट्स के बारे में, उसके बाद मेम्ब्रेन्स, फिर हम मसल्स के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लैरिंजियल जॉइंट्स के बारे में। यहां पर दो जॉइंट्स हैं, एक क्रिकोथायरॉयड जॉइंट और दूसरा है क्रिकोएरेटेनॉइड जॉइंट। तो आप देखेंगे कि आगे की ओर क्रिकॉइड थायराइड कार्टिलेज के साथ ज्वाइंट बनाता है और दूसरा होता है पीछे की ओर क्रिकॉइड का एरेटेनॉइड के साथ बनने वाला ज्वाइंट। तो यहां पर हम इसी के बारे में बात करेंगे। पीछे की ओर बनने वाला क्रिकॉइड और एरेटेनॉइड के बीच का जो ज्वाइंट है क्रिको एरेटेनॉइड ज्वाइंट, ये काफी खास होता है। इसकी अपनी प्रॉपर्टीज होती हैं। यहां पर ज्वाइंट है जो ज्वाइंट इसे रोटेटरी मूवमेंट और ग्लाइडिंग मूवमेंट के लिए प्रेरित करता है। तो रोटेटरी अगर होगा, रोटेशन होगा, तो वर्टिकल एक्सिस पर रोटेशन होगा। आप समझ सकते हैं एक्सिस पर जब रोटेशन होगा तो वोकल कॉर्ड का एबडक्शन, एबडक्शन या एडक्शन, एडीडक्शन या एबीडक्शन हो सकता है। ग्लाइडिंग मूवमेंट के दौरान एरेटेनॉइड कार्टिलेज ग्लाइड्स करती हैं एक दूसरे पर, जिसकी वजह से ओपनिंग या क्लोजिंग होने, हो पाता है पोस्टीरियर पार्ट ऑफ ग्लॉटिस का। तो ये चीजें हैं, इसकी अपनी प्रॉपर्टी है। इस मूवमेंट की वजह से ही वोकल कॉर्ड फ्रीली मूवमेंट कर पाता है। मैंने आपको बताया भी था कि वोकल कॉर्ड का आगे का हिस्सा फिक्स्ड होता है, पीछे का जो हिस्सा है वो एरेटेनॉइड कार्टिलेज के मूवमेंट की वजह से ही वोकल कॉर्ड मूव कर पाता है। और एरेटेनॉइड कार्टिलेज को मूवमेंट क्यों मिलता है? क्योंकि ये क्रिकॉइड कार्टिलेज के ऊपर जो ज्वाइंट बनते हैं क्रिको एरेटेनॉइड ज्वाइंट्स, ये साइनोवियल ज्वाइंट होते हैं और इसी वजह से ऐसा फ्री मूवमेंट पॉसिबल हो पाता है। आगे की ओर देखें तो मैंने आपको बताया था कि cricoid cartilage incomplete, sorry complete ring like structure है और ये क्रिकॉइड कार्टिलेज आगे की ओर थायराइड कार्टिलेज के साथ जो ज्वाइंट बनाता है वो क्रिकोथायरॉइड ज्वाइंट होता है। अब हम बात करेंगे अगले सेक्शन में लैरिंजियल Ligaments ENT मेम्ब्रेन्स के बारे में। तो यहां पर दो तरीके के मेम्ब्रेन्स के बारे में हम स्टडी करेंगे, एक एक्सट्रिंसिक मेम्ब्रेन और दूसरा इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन के बारे में। इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन क्या होती है? ऐसी मेम्ब्रेन जो Larynx के कार्टिलेजेस को एक दूसरे के साथ यूनाइट रखने में के लिए प्रेरित करती हैं। वहीं एक्सट्रिंसिक जो मेम्ब्रेन्स होती हैं वो Larynx के कार्टिलेज को आउटसाइड Larynx के पार्ट के साथ कनेक्ट करने के लिए, यूनाइट करने के लिए प्रेरित करती हैं। तो यहाँ पर देखेंगे एक्सट्रिंसिक मेम्ब्रेन कार्टिलेज का को कनेक्ट करता है, Larynx के कार्टिलेज को कनेक्ट करता है आउटसाइड Larynx के स्केलेटल स्ट्रक्चर से। अब आप सोचेंगे आउटसाइड Larynx के स्ट्रक्चर से कैसे कनेक्शन होगा, कौन-कौन से स्ट्रक्चर हो सकते हैं, इंटरनली कौन-कौन से स्ट्रक्चर हो सकते हैं। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर बेसिकली इंट्रिंसिक लैरिंजियल लिगामेंट और मेम्ब्रेन्स के रूप में हम बात करेंगे इलास्टिक मेम्ब्रेन ऑफ Larynx की, और फिर हम बात करेंगे थायरो एपिग्लॉटिक Ligaments की। यहाँ पर इलास्टिक मेम्ब्रेन के रूप में दो अलग-अलग मेम्ब्रेन हमें पढ़ने को मिलेगा। एक होगा क्रिको वोकल मेम्ब्रेन और दूसरा होगा क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन। तो हम इनके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर क्रिको वोकल मेम्ब्रेन और क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन का नाम आता है। इनको एक साथ जब हम पढ़ रहे हैं तो इलास्टिक मेम्ब्रेन की बात करते हैं तो ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। ये इंटरनली फाइब्रस फ्रेमवर्क बनाते हैं, चूँकि इंटर्न, इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन है तो ये फाइब्रस फ्रेमवर्क बनाते हैं Larynx का, और ये लैरिंजियल म्यूकोसा के जस्ट नीचे पाए जाने वाले मेम्ब्रेन्स हैं। तो ये लैरिंजियल म्यूकोसा के नीचे पाए जाने वाले मेम्ब्रेन्स हैं और ये वेंट्रिकल्स के द्वारा अपर और लोअर पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। इसमें दो पार्ट्स होते हैं। यहाँ पर जो फाइब्रस फ्रेमवर्क है इलास्टिक मेम्ब्रेन का, जो कि इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन है, ये यहाँ पर देखें तो एक वेंट्रिकल है, खाली सी जगह है। यहाँ पर आप देखेंगे ये नीचे की ओर आप देख रहे हैं वोकल लिगामेंट, और यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर की ओर जो ये इलास्टिक फ्रेमवर्क बना हुआ है, ये एक्चुअली क्वाड्रेंगुलर शेप का होने की वजह से इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन के ऊपरी हिस्से को कहते हैं क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन, जो कि अपर पार्ट कहलाता है। वेंट्रिकल यहाँ पर है, उसी के ऊपर है, इसलिए इसे अपर पार्ट कहा जाता है। वहीं नीचे की ओर आप देखेंगे ये ट्रायंगुलर शेप का है, इसे क्रिको वोकल मेम्ब्रेन कहते हैं। तो ये है क्रिको वोकल मेम्ब्रेन। आप ये देख सकते हैं एपिग्लॉटिस है, तो ये होगा एंटीरियर पार्ट और ये होगा पोस्टीरियर पार्ट। पोस्टीरियर पार्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है क्रिक्वाइड कार्टिलेज, इसके ऊपर है एरेटनॉइड कार्टिलेज और इसके ऊपर है कॉर्निकुलेट कार्टिलेज। आप ये सारे स्ट्रक्चर्स देख पा रहे हैं। यहाँ पर ये पूरी की पूरी रिंग, ये मीन्स ये ओपन बुक लाइक स्ट्रक्चर होती है ना थायराइड कार्टिलेज। तो थायराइड कार्टिलेज का ये देखिए यहाँ पर ये हॉर्न है और यहीं पर आकर के ये बंद हो जाता। तो ये आप देख सकते हैं सर्किल बन रहा है। आप ये एपिग्लॉटिस को यहाँ अटैच होते हुए देख रहे हैं थायरो एपिग्लॉटिक लिगामेंट के द्वारा। आप देखिए एपिग्लॉटिस और थायराइड के बीच में थायरो एपिग्लॉटिक लिगामेंट है। ये क्वाड्रेंगुलर शेप का क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन है।
और नीचे की ओर जो ट्रायंगुलर शेप का है वो क्रिको वोकल मेम्ब्रेन है। ये दोनों अंतर कैसे हैं? बीच में वेंट्रिकल्स के द्वारा। तो इसी बात को हम लोगों ने डिस्कस किया है। चलिए एक बार फिर से देख लेते हैं। इन इलास्टिक मेम्ब्रेन जो कि इंट्रिंसिक मेम्ब्रेन होती है वो फ्रेमवर्क बनाती है। ये लैरिंजियल म्यूकोसा के जस्ट नीचे पाए जाने वाले हैं। ये अपर और लोअर पार्ट में जो डिवाइडेड हैं क्वाड्रेंगुलर और क्रिको वोकल मेम्ब्रेन के रूप में, वो वेंट्रिकल के द्वारा डिवीजन किया गया होता है। यहां पर एक और इमेज में उसी चीज को देख सकते हैं। ऊपरी हिस्से में आप यहां पर देखने की कोशिश करें, ये एपिग्लॉटिस है, एपिग्लॉटिस, और यहां पर ये पीछे से हम देखने का प्रयास कर रहे हैं। सब कुछ कट कर दिया है। यहां पर वेंट्रिकल नजर आ रहा है। वेंट्रिकल के ऊपर के हिस्से को आप देख सकते हैं क्वाड्रेंगुलर शेप का, इसलिए इसको क्वाड्रेंगुलर, ये क्वाड्रेंगुलर शेप का, इसलिए इसको क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन कहा जाता है। तो यहां पर देखिए क्वाड्रेंगुलर शेप का, ये तो एपिग्लॉटिस हो गया ना। एपिग्लॉटिस के बाद का जो हिस्सा है ये देखें, ये जो मेम्ब्रेन है ये है क्वाड्रेंगुलर शेप का, तो ये क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन है। नीचे का जो हिस्सा है वो आप देख रहे हैं ये ट्रायंगुलर शेप का है, ये क्रिकोवोकल मेम्ब्रेन है। तो ये है क्रिकोवोकल मेम्ब्रेन। आप देखें यहां पर ये है क्रिकोवोकल मेम्ब्रेन। तो हम इसी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। अगर हम देखें कि जो अपर पार्ट है क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन, तो ये क्या करता है, ये एक्चुअली ऊपर की ओर एरी एपिग्लॉटिक जो फोल्ड बन करके आती है, आप यहां पर देख सकते हैं एरी एपिग्लॉटिक फोल्ड होता है ना, यहां पर हम बार बार चर्चा कर चुके हैं। इसको सपोर्ट करता है और नीचे की ओर वेंट्रिकुलर फोल्ड को ये सपोर्ट करता है। तो इसी के बीच में ये पाया जाता है। आप देखें तो ऊपर एरीपिग्लॉटिक और नीचे वेंट्रिकुलर फोल्ड को ये सपोर्ट करता है। आप देखेंगे कि वेंट्रिकुलर यहां पर लिगामेंट पाई जाएगी और उसकी थिकनिंग इसी के द्वारा बनती है और ये नीचे की ओर फ्री बॉर्डर के रूप में नजर आता है। नेक्स्ट जो निचला हिस्सा है, आप देखें वेंट्रिकल के नीचे का जो हिस्सा है, यहां पर देखें तो ये जो वेंट्रिकल के नीचे का जो हिस्सा है वो है क्रिको वोकल मेम्ब्रेन के रूप में। तो ये जो निचला जो हिस्सा है वो है क्रिको वोकल मेम्ब्रेन। इस क्रिको वोकल मेम्ब्रेन के बारे में कहा जाता है कि ये क्रिकॉइड कार्टिलेज के सुपीरियर बॉर्डर से अटैच्ड होता है। इस इमेज में हम लोग देख सकते हैं ऊपर के हिस्से में क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन को और नीचे के हिस्से में यहां पर देख सकते हैं कोनस इलास्टिकस को। बाकी सारे स्ट्रक्चर्स पर ध्यान ना दें, बस ये वेंट्रिकल के ऊपर और नीचे के स्ट्रक्चर पर ध्यान दें। यहां पर हम देख सकते हैं किस तरीके से बना हुआ स्ट्रक्चर होगा, ऊपर की ओर क्वाड्रेंगुलर मेम्ब्रेन और नीचे कोनस इलास्टिकस बनाती हुई क्रिको वोकल मेम्ब्रेन। यहां पर कोनस इलास्टिकस को हमें ज्यादा ध्यान में रखना है। अगर निचले पार्ट की बात करें, को क्रिको वोकल मेम्ब्रेन की बात कर रहे हैं, तो उसको उसमें एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है कोनस इलास्टिकस। ये कोनस इलास्टिकस होता क्या है एक्चुअली, इसको समझना जरूरी है। कोनस इलास्टिकस के साथ ही हमें समझना होगा कि ये क्रिको वोकल मेम्ब्रेन का एक हिस्सा है। यहां पर देखें ऊपर और नीचे, ये देखिए वेंट्रिकल, तो ये एक्चुअल में यहां का जो पार्ट है ये है क्रिको वोकल मेम्ब्रेन, जो कि ट्रायंगुलर शेप का एक स्ट्रक्चर होता है, जिसका अपर बॉर्डर वेंट्रिकल की वजह से आप देखेंगे फ्री होता है और ये स्ट्रेस्ड रहता है थायराइड और वोकल प्रोसेस के बीच में। यहां पर देखिए थायराइड और वोकल प्रोसेस के बीच में ये स्ट्रेस्ड पार्ट है क्रिको वोकल मेम्ब्रेन। इसका लोअर बॉर्डर अटैच्ड होता है, इसका लोअर बॉर्डर अटैच्ड होता है क्रिक्वायर्ड कार्टिलेज के साथ, क्रिक्वायर्ड कार्टिलेज के साथ इसका लोअर बॉर्डर अटैच्ड होता है। लोअर अटैचमेंट के साथ ही साथ यहां पर आप देखेंगे कि इसके लो, लोअर अटैचमेंट से मेम्ब्रेन प्रोसीड करती है और ये यहां से लोअर लोअर साइड से एक मेम्ब्रेन प्रोसीड करती है और ये आगे की ओर आप देखेंगे ये लोअर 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 साइड से एक मेम्ब्रेन प्रोसीड करती है, मीडियली जाती है और ये अपोजिट साइड के यहीं से पार्ट निकल करके आता है। वो अपोजिट साइड यानी ये दो पार्ट में होता है ना, तो इधर से भी एक निकलेगा और इधर से भी एक निकलेगा और दोनों ज्वाइंट होकर के कोनस इलास्टिकस स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो यहीं पर आप देखें ये है ट्रायंगुलर शेप का स्ट्रक्चर जो कि मैंने आपको बताया था क्रिको वोकल मेम्ब्रेन, और यहां से मैंने बताया था लोअर बॉर्डर से इधर से निकलती हुई और इधर से निकलती हुई एक स्ट्रक्चर, वही मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर होती है जो कि कोनस इलास्टिकस बनाती है। तो यहां पर देखें कोनस इलास्टिकस बनता है और यहां पर कोनस इलास्टिकस का इंपॉर्टेंस यह है कि फॉरेन बॉडीज कई बार यहीं पर इंपैक्ट हो जाती हैं। तो इस इमेज में समझा पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन यहीं से, यहां से ही बीच से ही निकलेगा एक पार्ट जो कि कोनस इलास्टिकस बनाने के लिए अपना कंट्रीब्यूशन देगा। यहां तो फाइब्रो ये ट्रायंगुलर शेप का होता है और यहाँ बीच, ये बीच के इधर से और इधर से जो मतलब दोनों साइड से निकल करके कोनस इलास्टिकस की स्ट्रक्चर बनती है, जिसको हम लोगों ने समझने की कोशिश किया था। सुपीरियरली ये अटैच्ड होता है किससे, आप देखेंगे सीधे तौर पर ये अटैच्ड होगा थायराइड कार्टिलेज से, इंफीरियरली सुपीरियरली ये अटैच्ड होगा थायराइड कार्टिलेज से। और यहां पर आप देखेंगे कि ये मीडियन क्रिकोथायराइड लिगामेंट, यहां पर आप देखें मीडियन क्रिकोथायराइड लिगामेंट जो बनता है by the thickened anterior part of the conus. तो वो चीज एक बार इन, अगर एनाटॉमी के हिसाब से अगर क्लियर हो जाता है तो समझना आसान हो जाता है। अब हम बात करेंगे इसके बाद एक्सट्रिंसिक लैरिंजियल Ligaments और मेम्ब्रेन्स के बारे में।
इसमें हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे थायरोहाइड मेम्ब्रेन से। तो यहाँ पर नाम से ही समझ में आ जाता है कि थायराइड और हाइवाइड, वाई यहाँ एब्सेंट हो गया, माफ करिएगा, थायरोहाइड मेम्ब्रेन। तो थायराइड कार्टिलेज और हाइड कार्टिलेज के, हायड बोन के बीच में एक मेम्ब्रेन होगा। थायराइड कार्टिलेज और हायड बोन के बीच में एक फाइब्रो इलास्टिक टिश्यू होगा जो इनके बीच में कनेक्शन बनाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थायरोहाइड मेम्ब्रेन कैसा दिखता होगा। थायरोहाइड मेम्ब्रेन के लिए कुछ बातें समझना जरूरी है। ये पॉइंट, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि ये सब हायड बर्सा सेपरेट करता है, ये सारी चीजें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर डेग्लूटिनेशन में ये ऊपर की मूवमेंट होता है Larynx का, ये भी ठीक है, लेकिन इसका बहुत ज़्यादा एनाटॉमिकल स्पेसिफिक पॉइंट्स हमें नहीं समझने हैं। बस ये समझना है कि ये मेम्ब्रेन हर एक अपने साइट पर सुपीरियर लैरिंजियल वेसल और internal branch of superior laryngeal nerve के द्वारा पेयर्स की जाती है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आगे यहाँ पर कुछ Ligaments हैं, कुछ और मेम्ब्रेन्स हैं, नाम से यह स्पष्ट हो जाता है थायरोहाइड लिगामेंट, थायरोहाइड लिगामेंट, लेकिन एक मीडियन साइड के लिए है और एक लैटरल साइड के लिए है, तो वैसे ही इसका नाम, वैसे ही इसका परिचय। यहाँ पर क्रिकोट्रैकियल मेम्ब्रेन आप समझ सकते हैं, क्रिकॉइड और ट्रैकियल जो रिंग्स होंगी उनके बीच का मेम्ब्रेन, हायो एपिग्लॉटिक लिगामेंट, ये सारे नाम अपने आप से ही अपने पोजीशनिंग के बारे में जानकारी दे देते हैं। जब हम लोग इंट्रिंसिक लैरिंजियल मसल्स की बात करेंगे तो इसमें बात आती है कि इनका फंक्शन क्या होता होगा। इंट्रिंसिक लैरिंजियल मसल, जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि ये इंट्रिंसिक होंगी तो इंटरनल जो भी लैरिंजियल कार्टिलेजेस होंगे उन्हीं को कनेक्ट करेंगी। तो आप समझ सकते हैं कि इंटरनली कार्टिलेजेस के बीच के एडजस्टमेंट से दो ही काम होते हैं, एक या तो वोकल कॉर्ड से फोनेशन की या फिर लैरिंजियल इनलेट के ओपन होने या क्लोज होने की। तो यहाँ पर हम बात करेंगे उन मसल्स की जो कि वोकल कॉर्ड पर काम करेंगे और उन मसल्स पर बात करेंगे जो कि लैरिंजियल इनलेट का पार्ट बनाएँगी। इसमें कुछ खास ग्रुप्स की बात करेंगे जो वोकल कॉर्ड पर काम करती हैं। उसमें हम बात करेंगे abductor muscles of vocal cord के बारे में, फिर adductor muscles of vocal cords, फिर हम बात करेंगे टेंसर्स ऑफ वोकल कॉर्ड्स के बारे में, फिर हम बात करेंगे exactly opener of laryngeal inlets के बारे में। तो इतनी मसल्स तो वोकल कॉर्ड से ही संबंधित हैं।
और बाकी जो बच गई वो मसल्स लैरिंजियल इनलेट से रिलेटेड होती हैं। इसमें भी ओपनर है तो क्लोजर भी होना चाहिए। यहाँ पर यह पॉइंट दिया नहीं गया, आपको समझना होगा ओपनर और closure of laryngeal inlets. Total five muscles होंगी, दो काम करेंगी। यहाँ अब हम इंडिविजुअल मसल्स को लेकर के चलें तो पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल के बारे में यहाँ पर नाम दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखें पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल्स यानी क्रिक्वाइड और एरेटोनाइड मसल्स के बीच में बन आ, आ, बीच में ये मसल होती है crico arytenoid muscle posterior side में। इसका फंक्शन क्या होगा पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल का? एक्चुअली इसमें कॉन्ट्रैक्शन होने पर वोकल कॉर्ड का एबीडक्शन होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे posterior cricoarytenoid muscle, posterior cricoarytenoid muscle जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो वोकल कॉर्ड का एबीडक्शन होता है। Action of posterior cricoarytenoid muscle, abduction of vocal ligament, ये आपको याद रखना होगा। पोस्टीरियरली जब ये खींचेंगी तो जब ये खींचेंगी तो आप देख सकते हैं क्रिक्वाइड कार्टिलेज के ऊपर पाया जाने वाला एरेटेनॉइड कार्टिलेज बाहर की ओर खींचा जाएगा। आप देखें यहाँ पर ये बाहर की ओर खींचा जाएगा और इसके बाहर खींचे जाने की वजह से वोकल लिगामेंट खींचे जाएँगे। एक और इमेज के माध्यम से हम उसी लोकेशन को देखने की कोशिश करेंगे। पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल, आप देखें ये जो मसल है जब ये खींचेगा, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो होगा क्या, यहाँ जो वोकल Ligaments होंगी वो फैल जाएँगी। आप देखें जब ये खींचेगा तो होगा क्या, ये एबीडक्शन कराएगा पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल। अब हम लोग बात करेंगे इसके बाद एडक्टर, एडीडक्टर आप कह सकते हैं या एडक्टर ऑफ वोकल कॉर्ड्स के बारे में। तो इसमें three muscles on each side पाई जाती हैं। इसमें तीन मसल होती हैं हर एक साइड से। इसमें लेटरल क्रिको एरेटोनाइड मसल होता है, इसमें इंट्रा एरेटोनाइड मसल का ट्रांसवर्स पोर्शन होता है और इसमें external portion of thyroarytenoid muscle पाई जाती है। तो आप यहाँ पर देखेंगे लेटरल पार्ट, जबकि आप समझ सकते हैं पोस्टीरियर क्रिको एरेटोनाइड मसल एबीडक्टर था, जबकि लेटरल क्रिको एरेटोनाइड मसल एडीडक्टर है। फिर हम देख रहे हैं यहाँ पर इंटर, इंटर एरेटोनाइड मसल या ट्रांसवर्स एरेटोनाइड मसल इसे कहते हैं। तो ये समझ सकते हैं ट्रांसवर्स एरेटोनाइड मसल क्या करेगा, ये भी एडीडक्टर का काम करता है और थायरो एरेटोनाइड मसल का एक्सटर्नल पोर्शन या थायरो एरेटोनाइड मसल का एक्सटर्नल पार्ट ये भी एडिडक्शन का काम करता है।
यहां पर हम तीनों मसल्स को एक साथ देख सकते हैं जो एडीडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। इस इमेज में ध्यान से देखें तो ये जो मसल है, मैं इसको हाईलाइटर से कलर करने की कोशिश करूंगा। यहां पर देखें, ये है ट्रांसवर्स एरेटिनॉइड मसल, यानी ये दो एरेटिनॉइड कार्टिलेजेस के बीच में कनेक्शन कराने का काम करेगा। तो ये ट्रांसवर्स एरेटिनॉइड मसल है, आप देख भी सकते हैं। दूसरी मसल है लेटरल क्रिको एरेटिनॉइड मसल। तो यहां पर देखें लेटरल क्रिको एरेटिनॉइड मसल, तो ये क्रिक्वाइड कार्टिलेज है और ये एरेटिनॉइड कार्टिलेज है। ये है लेटरल क्रिको एरेटिनॉइड, आप देख सकते हैं ये है इधर, तो ऐसे ही होगा इधर भी, ठीक है, ये हो गया। तीसरा होगा हमारे पास थायरो एरेटिनॉइड। तो यहां पर हम देखेंगे थायरो एरेटिनॉइड मसल के बारे में। ये है थायरो एरेटिनॉइड मसल, ये थायरो एरेटिनॉइड मसल। तो ये तीन मसल्स हैं जो आपस में जब मीन्स जब वर्क करती हैं तो वोकल लिगामेंट या वोकल कार्ड का एडीडक्शन होता है। क्या होगा? वोकल कार्ड का एडीडक्शन होगा। कैसे होगा, अब हम इसी को जस्टिफाई करने का प्रयास करेंगे। चलिए देखते हैं, वन बाय वन हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहां नेक्स्ट स्लाइड में हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरीके से लेटरल क्रिकोएरेटिनॉइड मसल कॉन्ट्रैक्ट करती है तो ये दोनों ही आपस में पास पास आ जाते हैं। तो आप देखें यहां पर क्रिक्वाइड कार्टिलेज तो फिक्स रहेगा, एरेटिनॉइड कार्टिलेज मूवेबल होता है। तो आप देखें इससे जब अटैचमेंट है तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये जो वोकल लिगामेंट के लिए जो इसकी प्रोसेस है ये दोनों पास पास आ जाती हैं, इसकी वजह से वोकल लिगामेंट का एडीडक्शन हो जाता है। हम क्यों इतना डिटेल में पढ़ रहे हैं, क्योंकि एनाटॉमी अगर एक बार क्लियर हो जाती तो ईएनटी के टॉपिक्स को समझना आसान हो जाता है। एक बार फिर से देखें यहां पर कैसे इसका प्रेजेंटेशन होता होगा लेटरल क्रिको एरेटिनॉइड मसल का। ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो इसके जो वोकल Ligaments हैं उनका एडीडक्शन हो जाता है। अब हम नेक्स्ट मसल की बात करेंगे। यहां पर हम लोग transverse portion of inter arytenoid muscle को देखें। यहां पर जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, transverse portion of inter arytenoid muscle, जब ये आपस में करीब आएंगे, जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो दोनों ही एरेटिनॉइड कार्टिलेज आपस में पास पास आ जाएंगे, तो वोकल कॉर्ड का एडीडक्शन हो जाएगा। इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देख सकते हैं। यहां पर ये एक्शन किस तरीके से हो रहा है, आप देखें ट्रांसवर्स एरेटिनॉइड या इंटर एरेटिनॉइड मसल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो वोकल कॉर्ड करीब आ जाते हैं। यहां पर देखें आप, यहां पर एक बार फिर से आप देख सकते हैं उसी एक्शन को होते हुए ये कैसे करीब आ रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे external portion of thyroarytenoid muscle की।
यहां पर थायरो एरेटेनॉइड मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन को आप देखें, जब ये कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो भी वोकल कॉर्ड का एडिडक्शन हो जाता है। इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में यहां पर देख सकते हैं। यहां पर देखें आप, ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो वोकल कॉर्ड का एडिडक्शन हो जाता है। तो यहां पर शॉर्टनिंग या रिलैक्सेशन ऑफ वोकल कॉर्ड को यहां पर देखा जा सकता है। इसी बात को हम एक और इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। थायराइड और एरेटेनॉइड कार्टिलेज के बीच में जो मसल है उसे थायरो एरेटेनॉइड मसल कहते हैं। इसके बीच में जब कॉन्ट्रैक्शन होता है तो वोकल कॉर्ड्स का एडिडक्शन हो जाता है। अब हम बात करेंगे टेंसर्स ऑफ वोकल कॉर्ड के बारे में, जिसको हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। टेंसर्स ऑफ वोकल कॉर्ड की जब हम बात करते हैं तो इसमें क्रिकोथायराइड मसल्स का नाम आता है, क्रिकोथायराइड और वोकैलिस मसल। वोकैलिस मसल मतलब इंटरनल पोर्शन ऑफ थायरोएरेटोनाइड के बारे में बात किया जा सकता है। तो चलिए उसको समझने की कोशिश करते हैं। क्रिकोथायराइड मसल का एक्सटर्नल पार्ट कैसे टेंसर का काम करता है। यहां पर हम लोग देख सकते हैं क्रिकोथायराइड मसल्स के पार्ट को, ये कैसे टेंसर का काम करेंगे इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देख पाएंगे। चलिए देखते हैं। देखिए, जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो होगा क्या, क्रिकोथायराइड मसल के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से थायराइड कार्टिलेज नीचे की ओर डाउनवर्ड डायरेक्शन में देखिए कॉन्ट्रैक्ट होगा, और जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ओवरऑल जो वोकल कॉर्ड है उसमें टेंशन बढ़ जाएगा। तो इसलिए क्रिकोथायराइड मसल टेंसर का काम करती है। यहां पर हम देख सकते हैं थायरो एरेटेनॉइड मसल्स के या वोकैलिस मसल के इंटरनल पोर्शन को। ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती है एक्चुअली तो ये जो वोकल कॉर्ड वाला जो प्रोसेस है एरेटेनॉइड कार्टिलेज का, ये थोड़ा करीब आता है। जब ये करीब आता है तो आप देखेंगे जो वोकल Ligaments में टेंशन बढ़ता है। ये थोड़ा सा समझना मुश्किल होता है कि ऐसा कैसे पॉसिबल है। तो यहां पर देख सकते हैं action of vocalis and thyroarytenoid muscles का एक साथ जो दिखाया गया है। इस दौरान ये कैसे टेंसर का काम करता है ये मुझे भी थोड़ा कंफ्यूजन <laughs> क्रिएट करता है, इसलिए मैं यहां पर एक्सप्लेन करने में थोड़ा मुझे मुश्किल है, लेकिन क्रिकोथायराइड को समझा सकते थे। वोकैलिस मसल या थायरोएरेटोनाइड मसल के इंटरनल पोर्शन कैसे टेंसर्स का काम करते हैं, इसको याद करना ही ठीक है, इसको जस्टिफाई करना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा है।
लैरिंजियल इनलेट के ओपनर्स की बात जब की जाती है तो यहाँ पर हम आपसे पहले भी बता चुके थे कि वोकल कॉर्ड पर एक्शन हम तीन तरीके के देखते हैं, एबीडक्शन, एडीडक्शन और टेंसर्स के रूप में। जब हम बात करते हैं लैरिंजियल इनलेट की, तो लैरिंजियल इनलेट के ओपनिंग की जब हम बात करते हैं तो उस दौरान नाम आता है थायरो एपिग्लॉटिक मसल का। ये थायरो एपिग्लॉटिक मसल एक्चुअल में यहां पर पाई जाती है। आप देखें, थायरो एपिग्लॉटिक मसल यहां पर पाई जाती है। यह मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करती है तो थायराइड का इनलेट वाइड हो जाता है। यहां पर लैरिंजियल इनलेट के ओपनिंग के लिए oblique portion of inter arytenoid muscles काम करती हैं। तो यहां पर देखें, oblique portion of inter arytenoid muscles जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो सीधे तौर पर लैरिंजियल इनलेट की क्लोजिंग हो जाती है। यहां पर देखें तो हम समझ सकते हैं कि किस तरीके से लैरिंजियल ओपनिंग या इनलेट की क्लोजिंग हो सकती है। यहां पर आप देखिए, ये है एरी एपिग्लॉटिक मसल, इसकी क्लोजिंग, इसको कॉन्ट्रैक्ट किया जाए तो ये इनलेट क्लोज हो जाता है। एरी एपिग्लॉटिक जो मसल है, एरी एपिग्लॉटिक मसल्स, जिसमें पोस्टीरियर ऑब्लिक जो फाइबर्स हैं, इनकी क्लोजिंग होने पर ऐसा होता है। ऐसे ही इंटर एरेटेनॉइड मसल, यहां पर देखें इंटर एरेटेनॉइड मसल होती हैं, इनके कॉन्ट्रैक्शन से भी लैरिंजियल इनलेट क्लोज हो जाते हैं। उसी मसल को आप यहां लेटरल व्यू में देख सकते हैं, एरी एपिग्लॉटिक मसल को यहां लेटरल व्यू में, तो ये जब कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो क्लोज हो जाता है। ऐसे ही आप इंटर एरेटेनॉइड मसल्स के यहां पर इंटर एरेटेनॉइड मसल्स के ऑब्लिक पार्ट को आप यहां पर देखें तो इसके कॉन्ट्रैक्शन से भी इनलेट क्लोज हो जाता है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में extrinsic muscles of the larynx के बारे में। ये Larynx और आसपास की स्ट्रक्चर्स को जोड़ने का काम करती हैं। इसमें दो कैटेगरीज आती हैं, एक है स्ट्रैप मसल की और दूसरा है फेरिंजियल मसल की। तो ये दो ग्रुप्स में डिवाइडेड होती हैं। इसमें स्ट्रैप मसल, जिसका नाम स्टर्नोथायरॉयड और थायरोहायॉइड के रूप में आप समझ सकते हैं, ये मसल होती है, और दूसरा है फेरिंजियल मसल। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको समझना होगा। ये दो ग्रुप्स में स्ट्रैप मसल और फेरिंजियल मसल्स के रूप में ये डिवाइडेड होती हैं। तो यहां पर आप देखें स्टर्नोहायॉइड और थायरोहायॉइड, तो यहां पर देखिए स्टर्नम और थायराइड के बीच में स्ट्रैप मसल है एक्सटर्नल, एक्सटर्नली, और थायराइड और हायॉइड के बीच में ये दूसरी मसल है। ये इस तरीके से अटैच्ड होती हैं।
इसके साथ ही साथ जो एक्सट्रिंसिक मसल्स होती हैं, इसमें फेरिंजियल, फेरिंजियस मसल्स का नाम आता है। यहां पर जब हम बात करते हैं एक्सट्रिंसिक मसल्स की, तो एक्सट्रिंसिक मसल्स में मैंने आपको बताया कि कुछ मसल्स जो कि यहां पर ऐसी हैं जो कि स्ट्रैप मसल्स हैं। तो स्ट्रैप मसल्स में सीधे तौर पर जुड़ने वाली मसल्स हैं, यहां पर देखें स्टर्नोथायराइड और स्टर्नोहाइड, यहां पर देखें स्टर्नोहाइड मसल है, स्टर्नोथायराइड मसल है और ओमोहाइड मसल है। ये मसल्स एक्चुअल में डिप्रेशर्स का काम करती हैं, Larynx को डिप्रेस करती हैं। वहीं एलिवेटर्स में आमतौर पर फेरिंजियस मसल्स काम करती हैं। तो ऊपर की ओर उठाने के लिए आप सीधे तौर पर देख सकते हैं हायड से या तो ऊपर वाली जो मसल्स हैं वही Larynx को खींच करके ऊपर खींचेंगी, क्योंकि जब हायड खींचा जाएगा तभी Larynx खींचा जा सकता है। तो उस नाम में आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर जो नाम आ सकता है वो है जेनियोहायड का, यहां पर नाम आएगा माइलोहायड का। आप देखिए जेनियोहायड, माइलोहायड और स्टाइलोहायड का नाम आता है। तो वो मसल्स जो कि हायड बोन के साथ अटैच्ड होंगी वो इनडायरेक्टली जब हायड बोन को खींचेंगी तो Larynx भी ऊपर की ओर खींचा जाएगा। ये तो हो गई एलिवेटर की बात। मेन एलिवेटर जो कि फैरिंग्स को डायरेक्टली एलिवेट करते हैं वो है फेरिंजियस मसल, जिसमें स्टाइलोफैरिंजियस, सैल्पिंजोफैरिंजियस, पैलेटोफैरिंजियस, थायरोहाइड मसल्स का नाम आता है। तो ये मसल्स जो कि डायरेक्टली फैरिंग्स को खींचेंगी, खुद से खींचेंगी, तो कुछ फैरिंजियस मसल्स हैं और कुछ थायरोहाइड की जो मसल्स हैं जो डायरेक्टली इसको खींचती हैं वो Larynx को एलिवेट करती हैं। एलिवेशन का काम वो मसल्स भी करेंगे जो इनडायरेक्टली इसको एलिवेट कर सकती हैं या सेकेंडरी मसल्स के रूप में कह सकते हैं। ये मसल्स बेसिकली थायराइड से नहीं जुड़ी हैं, वो हायड बोन से जुड़ी हैं। जब हायड खींचा जाएगा तो ये अल्टीमेटली खुद ब खुद खींचा जाएगा। तो हायड से जुड़ने वाली जो मसल्स हैं वो सेकेंडरी एलिवेटर के रूप में जानी जाती हैं।